मैं आपको स्टार्टिंग में ये बता रहा था कि जैसे अभी का जो माहौल है, बरसात का सीज़न है, बारिश का, ऑटोमेटिक यहाँ पे भी जैसे यहाँ पे बैठे हैं ना, ये हमारा जो ये छत है इसके नीचे बैठे हैं, तो यहाँ पर भी जो नमी है वो चौरानवे परसेंट दिखा रहा था, नाइन्टी फोर परसेंट।
हम्म।
इसीलिए हमको अपने जो वो ग्राफ्टिंग चेम्बर है जो, वहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ ओपन में भी ग्राफ्टिंग हो रहा है। ये देखिए पौधा जो है ना अभी भी ताज़ा है, मुरझाएगा नहीं।
अच्छा, इसका थोड़ा ह्यूमिडिटी का इसका जर बहुत ख्याल रखना पड़ेगा।
हाँ, उस चीज़ को लिख लीजिए कि अभी के सीज़न में जैसे बारिश चल रहा है तो यहाँ पर हम लोग को ज़्यादा ह्यूमिडिटी के बारे में मेंटेन करने का ज़रूरत नहीं है, मतलब ज़्यादा लेके जाना नहीं है, क्योंकि ऑटोमेटिक जो है नाइन्टी फोर परसेंट दिखा रहा है अभी।
ह्यूमिडिटी। हम्म। हम्म।
लेकिन एक समस्या ये आएगा हीलिंग चैम्बर में,
हम्म।
क्योंकि वातावरण में बाहर की ओर नाइन्टी फोर परसेंट है,
हाँ हाँ।
अगर हम अंदर भी बहुत ज़्यादा कर देंगे तो हमारा पौधा गल जाएगा। इसलिए अंदर हम लोग को हीलिंग चैम्बर के अंदर नमी को कम रखना पड़ेगा।
हम्म।
यहाँ नाइन्टी फोर परसेंट है तो हम लोग को फिफ्टी परसेंट भी रखेंगे तो काम चल जाएगा।
ये ह्यूमिडिटी।
मेन मेन पॉइंट को ही लिखेंगे तो याद रहेगा वो चीज़ आपको।
हम्म। ह्यूमिडिटी का ज़रूरत को
और जैसे कि बता रहा हूँ ना आपको, हम लोग को ये तो नहीं करना है कि कोई बहुत बड़ा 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 स्ट्रक्चर लगाए करना है। हम लोग को तो सिंपल सा अपने खेत में लगाने के लिए दो तीन चार पाँच हज़ार पौधा तैयार करना है बस, उसके लिए हम लोग को ग्राफ्टिंग करना है।
हम्म, हाँ। अच्छा, कितना ह्यूमिडिटी अभी तो 94 था।
अभी मैं आपको जैसे गूगल में दिखाया वहाँ नाइन्टी फोर परसेंट दिखा रहा था यहाँ पे नमी।
हाँ। 94 से और डाउन में कितना तक में हो जाएगा?
देखिए डाउन में ना एट्टी परसेंट से नीचे नहीं जाना है। क्या है एट्टी परसेंट से नीचे जाएंगे ना तो हमारा जो साइन रहता है उसका मॉइस्चर ड्राई आउट हो जाता है, मतलब निकल जाता है, तो वो विल्ट कर जाता है, मतलब मुरझाता है, इसी वजह से।
हम्म। हम्म। 90 से बराबर 80 तक
हाँ हाँ, मतलब जस्ट जो है आप उसको उल्टा कर दे रहे हैं, अस्सी से नब्बे होगा।
होना चाहिए। हम्म।
आप जो भी समझ रहे हैं ना, जैसा सही समझ रहे हैं वैसे लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा।
हाँ वैसे लिख लीजिए आप। और फिर सबसे मेन जो चीज़ है ना, ये जो हम काट के जोड़ रहे हैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई भी कर लेगा।
हम्म, है। हाँ।
सबसे जो ज़्यादा समस्या आता है वो हीलिंग ही रहता है। हीलिंग को नहीं समझ पाएंगे तो कर ही नहीं पाएंगे ग्राफ्टिंग।
हाँ हाँ।
एक दो दस बीस ऐसे जिंदा रहता है, आपका अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट वाला सक्सेस नहीं होता है।
हम्म।
और कई लोग क्या बोलते हैं कि मिसगाइड करते हैं। मिसगाइड का इस तरह करते हैं कि पॉली हाउस नहीं हो तो आप ग्राफ्टिंग नहीं कर सकते हैं। एक्चुअल में उन लोग को नॉलेज होता नहीं है, क्योंकि पॉली हाउस जो है एडवांस जो एग्रीकल्चर फ़ार्मिंग है उसका एक सिस्टम बस है।
हाँ।
जैसे पॉली हाउस को हम लोग अच्छा अच्छा और ज़्यादा जो ज़्यादा महंगे फसल होते हैं उनको उगाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। पॉली हाउस के अंदर अभी के टाइम में तो आ, हमारे यहाँ जो शेडनेट बनता है ना, हमारे विभाग की ओर से, सरकारी विभाग की ओर से, उसमें वो लोग हम लोग देते हैं अपना उद्यानिकी फसल लगाने के लिए। जैसे यहाँ के कंडीशन में शिमला मिर्च हो गया, कुछ कुछ और लगाने के लिए देते हैं। लेकिन यहाँ वाले किसान क्या करते हैं, वो ना करके सीधा धान लगा देते हैं उस हमारे जो शेडनेट देते हैं ना उसमें। तो मैं यही बता रहा हूँ आपको कि पॉली हाउस सिर्फ एक एडवांस एग्रीकल्चर को सपोर्ट करने का सिस्टम है, उसको हम लोग अपने हिसाब से अलग चीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसमें ऑर्नामेंटल पौधे को हार्ड कर सकते हैं, उसको हम लोग करते रहिए आप। उसको जो हम लोग क्या बोलते हैं आपका जो प्लांट प्रोपगेशन रहता है उसका चैम्बर बना सकते हैं पौधे को हार्ड बनाने के लिए, पौधे के खेती के लिए। और लास्ट में जो अभी का कंसे जो ट्रेंड में चल रहा है ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग के लिए उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये बस यही है पॉली हाउस का कंसेप्ट और कुछ नहीं है। बाकी आप जो है वेजिटेबल ग्राफ्टिंग का जो की पॉइंट्स रहता है, जो प्रिंसिपल्स है, उसको समझ जाएंगे तो आपके पास तीन चार हज़ार पौधे का जो रिक्वायरमेंट होगा ना, उसको ऐसे ही जो आपका लोकली अवेलेबल मटेरियल होगा उसी से तैयार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और वही चीज़ मैं यहाँ पे बताता हूँ, क्योंकि अगर बहुत बड़े एडवांस सिस्टम में बताना रहता तो मैं आपको अपने जो विभाग है, सरकारी नर्सरी है, वहाँ पे लेके आपको दिखाता कि ऐसा ऐसा रहता है, पर उसका कोई मतलब नहीं है जानने का।
नहीं उसमें तो आपका
फिर इन्वेस्ट ज़्यादा करना पड़ेगा आपको।
डायरेक्ट भी देखा देता ना, और डायरेक्ट मतलब उसमें तो ये
उसमें क्या रहता है, हमारे यहाँ जो मिस्ट चैम्बर सब लगा हुआ है वहाँ पे नर्सरी में, मिस्ट चैम्बर है और फिर अलग से शेड हाउस है, पूरा सरकारी सेटअप है, तो वहाँ कोई दिक्कत नहीं रहता है। पॉली हाउस है, और फैन पेड लगा हुआ है उसमें। लेकिन उसमें क्या रहता है कि ये आपको इन्वेस्ट ज़्यादा करना पड़ेगा, सब ऑटोमेटिक सिस्टम रहता है वो, टाइम टाइम पे सब जो है मैनेज हो जाता है किस टाइम पे।
हम्म,
जैसे वहाँ पे सेंसर रहता है टेम्परेचर का, ह्यूमिडिटी का, वहाँ पे मॉइस्चर कम रहा, ह्यूमिडिटी कम रहा तो वो फॉगर जो है स्टार्ट करता है मिस्ट करना, ऑटोमेटिक सेट रहता है पहले से।
हम्म, हम्म।
यहाँ पे ऐसा नहीं है, हम लोग को मैनुअली जो है करना पड़ेगा। और मैनुअली कैसे करना है वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी यहाँ पे आते हैं उनको।
जितना ये आसान से जितना गरीबी लोग का लिए तो आसान, जितना भी आसान वो उतना तो इन्वेस्ट कर नहीं सकता है।
हाँ हाँ, नहीं कर सकते। अभी मैं जैसे बता रहा था ना, जो हमारा वो सेटअप है वहाँ पे, अब देखता हूँ सर को फ़ोन करता हूँ, होंगे तो
देख लीजिए सर।
चलेंगे लास्ट में।
ठीक है, आप ठीक कर रहे हैं, बस इसको जो है ना आप ठीक कर रहे हैं, बस प्रैक्टिस होते जाएगा आपका, आराम से कर लेंगे। बस ये, ये इसलिए हम लोग को चालीस पचास इसलिए करना है क्योंकि इसको फिर हीलिंग में लेके हम लोग जाएंगे।
हम्म
फिर आप जो है हीलिंग को देखेंगे कैसे हीलिंग चैम्बर है, उसमें किस तरह से काम करेगा। क्योंकि पाँच दस को ग्राफ्टिंग करेंगे और हीलिंग में लेके जाएंगे तो समझ में नहीं आता है कैसे काम करेगा। कम से कम आप मिनिमम पचास करेंगे ना, तभी आपको समझ में आएगा हीलिंग किस तरह काम कर रहा है।
हम्म
अब ये तो हो गया हमारा भाटा का, इसी तरह टमाटर को करेंगे। जैसे ये वाला टमाटर तो हम लोग का हो गया है पूरा ग्राफ्टिंग सक्सेस, पूरा हार्ड हो चुका है, ये बहुत अच्छे से हो गया है।
हम्म
अच्छा, वो कल जो छज्जे के नीचे में रख दिया था ना, आपको दिखा रहा था, उसमें वो छज्जे का पानी गिर गया तो उसका पूरा क्या बोलते हैं आपका वो वर्मी कंपोस्ट और उसका जो रूट बॉल होता है वो पूरा उस निकल गया उसमें से।
हाँ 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 हाँ।
तो उसी में अभी मैं मिट्टी का, मिट्टी बोलता हूँ, ये कोकोपीट को लगा रहा था।
इसका साइज़ ये आ रहा है।
हाँ देख लीजिए, छाँट लीजिए, वही चीज़ जानना रहता है। देखिए कौन सा, हाँ वही है, वही ठीक है। बस आपको ना एक, एक तरफ से अगर मोटा नहीं होता है, एक समान साइज नहीं आता है, तो अलाइन करना है एक तरफ से, ताकि कहीं ना कहीं कैम्बियम टिश्यू जो है जुड़ जाए।
अच्छा
कैम्बियम टिश्यू का ही कांटेक्ट में आना सबसे ज़रूरी है, वो नहीं आता है तो नहीं हो पाता है।
हम्म
छोटे वाले क्लिप को ही लीजिएगा, बड़े वाले का ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे उसका वो जखना, ये जखना बोलता हूँ, ब्रांच रह गया है ना, अपने भाषा में बोल रहा हूँ, कहीं कहीं बीच में निकल जाता है।
हम्म हम्म वो टन टहनियाँ निकालने वाला था।
हाँ टहनी, टहनी उसका शाखा,
हम्म
हम लोग के लोकल भाषा में जो बोलते हैं वो तो कभी कभी बीच में निकल ही जाता है।
अच्छा इसमें इसमें थोड़ा गड़बड़ी आ गई।
अब क्या है ना, आप सभी को एक साथ भी काट सकते हैं अभी के टाइम में, लेकिन सभी को एक साथ काटने का गलती आप ठंड के मौसम में मत कीजिएगा और ना ही गर्मी के मौसम में, क्योंकि सूख जाएगा आपका साइन।
हम्म हाँ हम्म
एक साइन को जोड़ते जोड़ते बाकी आपका जो है एक सौ, एक सौ वाला ट्रे होगा, निन्यानवे आपका सूख जाएगा, आपका ग्राफ्टिंग खत्म हो जाएगा, एक ही परसेंट जिंदा रहेगा। जोड़ने के लिए तो आप बहुत अच्छे तरीके से कॉन्टेक्ट में ला रहे हैं।
हम्म
ये हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट तो कुछ नहीं होता है, लेकिन नाइन्टी परसेंट से ऊपर ही आपका सक्सेस होगा। लेकिन सक्सेस तब होगा जब आप ना हीलिंग को समझेंगे।
हाँ
हीलिंग को ठीक से नहीं समझेंगे तो आपका सक्सेस दस परसेंट से नीचे चला जाएगा।
हाँ
वैसा मत कीजिए, ज़रूरत नहीं पड़ेगा, निकाल लीजिए उसको। इसका ना, इसका हाँ रूट, रूट वही वाला है, बहुत अच्छा बना है इसका, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
वो वही बड़ा वाला का रूट है ना ये? अच्छा अच्छा।
हाँ लेकिन जो नहीं निकल रहा है उसको करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ कोई कोई ना इस तरह से दबा देता है, हाँ इसीलिए।
हम्म वो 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 कौन कौन ऐसा निकला था?
हाँ
ये क्या है, कोई कोई वो गाड़ी वाड़ी में आता है ट्रांसपोर्टिंग में तो वैसा हो गया होता है।
हाँ
बाकी ये रूट स्टॉक सबसे अच्छा है, मैं देखा हूँ। ये मैं आपको इसका झाड़ भी दिखाया, बहुत बड़ा है, इसका तना भी बड़ा है, इसीलिए इसका रूट सिस्टम भी बहुत अच्छा है।
हाँ हाँ।
और ये सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें टमाटर और ये भाटा में बहुत जल्दी से हीलिंग होता है, कैलस बनता है।
इसी को ज़्यादा।
हाँ, मैं मैं जितना भी अपना रिसर्च का काम करता हूँ उसमें सबसे अच्छा रूट स्टॉक यही है।
हाँ।
जंगली भाटा से भी इसमें बहुत अच्छे से जल्दी से घाव भरता है।
हम्म
और मैं आपको यही बोलूँगा कि जैसे इसको रूट स्टॉक आप लगाएंगे ना वहाँ पे, तो इसको अपने पास तक ही सीमित रखिएगा, ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट मत कीजिएगा, क्योंकि फिर ओपन होने के बाद में क्या होता है, फिर अपना जो इतना वर्क किए रहते हैं, इतना टाइम दिए रहते हैं, उसका कोई वैल्यू नहीं रह जाता है।
हाँ हाँ। हाँ ठीक। हाँ हाँ।
हाँ, अच्छा जुड़ा है।
ये बाहर सप्लाई के लिए नहीं होगा।
नहीं नहीं, मैं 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 जो बस मेरे पास आते हैं यहाँ पर ट्रेनिंग में, बस उनको ये इस रूट स्टॉक को देता हूँ कि वो जो है करेंगे, इसे बोलेंगे टमाटर के लिए बहुत अच्छा है ये।
हाँ हाँ। और एक एक कर लेंगे।
है नहीं नहीं, आपको मैं बताया ना पचास करना है, उसके उससे कम नहीं करना है।
आ- अच्छा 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 अच्छा
पचास करेंगे तभी हम लोग को हीलिंग समझ में आएगा, इसमें नहीं समझ में आएगा।
अच्छा अच्छा। हम्म
वो जो हैदर आए थे, हैदर जी, वो कम किए थे, तो इसीलिए उतना अच्छा नहीं दिख पाया।
हाँ हाँ।
हालांकि उनका जो वहाँ पे है ना, उनका सक्सेस हो चुका है, वो देख रहे हैं उस वाले ट्रे में बहुत सारा, लगभग पचास पचास पौधा है टमाटर भाटा मिला करके, उससे ज़्यादा ही होगा, वहाँ पे तैयार हो गया ग्राफ्टिंग उनका।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। ओ अच्छा
लेकिन अब मेरे पास टाइम ही नहीं रहता है तो कहीं से पड़ा पड़ा है वहीं पे।
अच्छा।
तो आप पचास कीजिएगा, पचास टमाटर पचास इसको।
तो फटाफट पचास कर लेंगे।
हाँ, तुरंत नहीं करेंगे, दिन भर में करते रहेंगे।
अच्छा अभी हो गया।
अभी आपकी स्पीड स्लो है, मैं तो एक ही दिन में चार पाँच सौ कर लेता हूँ।
अच्छा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह।
हाँ, स्पीड धीरे धीरे बढ़ेगा। जैसे मैं एक दिन में जब इसी के लिए विशेष कर बैठता हूँ तो पाँच सौ हो जाता है मेरा। लेकिन आप अभी करेंगे ना तो बड़े मुश्किल से दिन भर में शायद सौ डेढ़ सौ कर पाए, ऐसा है। आप, आप अभी करेंगे तो।
हम्म हम्म
ये वाला देखिए ना, बहुत कम काटे हैं, पर चलिए धीरे धीरे समझ में आएगा। अब इसमें क्या है, इसको लेके लगाएगा अपने यहाँ इसको, और मिर्ची के लिए जो है उसको। मैं बहुत मतलब अ, काम करते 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 अ, दो न- अच्छा रूट स्टॉक मिला है जिसमें अब मिर्ची के लिए ठीक है और ये टमाटर के लिए ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन इसको जो है अ, अपने तक सीमित रखेंगे, ताकि जो हम लोग इतना टाइम इन्वेस्ट किए और इतना मेहनत किए, वो कम से कम आसानी से अ, मतलब व्यर्थ मत जाए वो।
हाँ।
क्योंकि हम लोग कुछ भी कर रहे हैं, हम लोग कुछ भी बोले हैं, लास्ट में तो हम लोग का जो मेन उद्देश्य रहता है पैसा कमाना रहता है।
हाँ हाँ ये तो
<laughs> ये ये सत्य है, इसको कोई नहीं बदल सकता, चाहे कुछ भी बोल ले।
हाँ।
मैं भी यही बोलूँगा कि मैं भी इतना टाइम दे रहा हूँ, इन्वेस्ट कर रहा हूँ, आप यहाँ आए हैं ट्रेनिंग के लिए पैसा दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मेरे, मैं जो है टाइम आपको बैठ के बता रहा हूँ उसके लिए दे रहे हैं।
हाँ।
बाकी ये सीखने के लिए तो आपको बता के चल जाऊँगा, उसमें सीख जाएंगे।
हाँ।
और क्या है, आज रविवार है तो मेरा ड्यूटी तो है नहीं, और कल के लिए छुट्टी लिख दिया हूँ।
हम्म, अच्छा अच्छा।
हाँ, तो ऐसा रहता है। तो यहाँ तो हम लोग जोड़ने का देख लिए, अगले बार जब ये सब पूरा वीडियो को कवर करेंगे ना, उसमें आपको मैं पूरा हीलिंग के बारे में देखेंगे, तो इसमें बाकी लोग भी देखेंगे।
हम्म हम्म।
तो इसको यहाँ पे हम लोग रखते हैं अभी, इसको आप, हम लोग को अभी पचास करना ही करना है।